तो आज के दोस्तों इस वीडियो पे बात करेंगे octafx के बारे में। अगर आप देखोगे तो ईडी का एक यहाँ पे ट्विटर पोस्ट आपको देखने को मिलेगा, जिसमें 34.75 सी आर रुपीज़ के अकाउंट फ्रीज हुए हैं, जिसमें बैंक बैलेंस से लेकर क्रिप्टो है, करेंसी, क्रिप्टो करेंसी है, व्हीकल्स है, गोल्ड कॉइन्स है, कैश, ये सब हैं। इससे पहले भी octafx के अकाउंट यहाँ पर फ्रीज हुए हैं, जहाँ पे 30 C R rupees account freeze हुए थे। हम यहाँ पर बात करेंगे कि क्या octafx में ट्रेड करना सेफ है आज के टाइम पे, क्यों इसके अकाउंट यहाँ पे फ्रीज हो रहे हैं और इससे आपको क्या इफेक्ट यहाँ पे पड़ सकता है, इसके ऊपर यहाँ पे बात करेंगे। तो मैक्स your की वीडियो को आप पूरा देखो, डिस्क्रिप्शन पे टेलीग्राम की लिंक है वो आप ज्वाइन करो। अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करो। तो आपको पता होगा कि ईडी ने इससे पहले भी octafx के अकाउंट यहाँ पर फ्रीज किए थे। आज फिर यह लगभग 20 अप्रैल को ये फ्रीज, फ्रीज यहाँ पर हुआ है। रीजन अगर हम यहाँ पर समझने की कोशिश करें तो ऑलरेडी आरबीआई ने एक सर्कुलर यहाँ पे जारी किया था, जिसमें 48 फॉरेक्स ब्रोकर को यहाँ पे अगर आप ट्रेड करते हो तो ये फेमा एक्ट का उल्लंघन माना जाएगा, यह आरबीआई ने बताया है। ऐसे सिचुएशन पे जब कोई फॉरेक्स ब्रोकर बड़े लेवल पे एडवर्टाइजमेंट करता है, जो कि octafx आज भी इस तरह से कर रही है, आपने देखा होगा कई बड़े सेलिब्रिटीज़ के साथ इसकी यहाँ पे मार्केटिंग होती है और अलग-अलग तरह से लुभावने एडवर्टाइजमेंट यहाँ पर दिखाए जाते हैं। तो इस एडवर्टाइजमेंट के बाद जाहिर सी बात है कि वो गवर्नमेंट के रडार पे आएगी, इन्वेस्टिगेशन होगी और अकाउंट्स वगैरह फ्रीज होंगे। तो वो चीज़ें यहाँ पर चल रही है। अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि इससे आपको क्या इफेक्ट यहाँ पे पड़ सकता है, तो आपको यहाँ पर सोचनी चाहिए कि अगर यहाँ पे ये अकाउंट फ्रीज हुए तो जाहिर सी बात है कि ईडी इन्वेस्टिगेशन, इन्वेस्टिगेशन करेगी कि इस अकाउंट से कहाँ कहाँ पर ट्रांजैक्शन हुए हैं। अगर छोटे मोटे ट्रांजैक्शन हो गए तो मैं भी वो इसे इग्नोर करेगी, लेकिन अगर बड़े ट्रांजैक्शन हुए हैं आईबी में, क्या है कि बहुत सारे लोग आईबी में काम करते हैं और अलग-अलग तरीके से यहाँ पे डिपॉजिट विड्रॉल करते हैं एक बड़े लेवल पे, तो अगर इनकी डिपॉजिट विड्रॉल होगी इस अकाउंट के थ्रू, एक बड़ा अमाउंट होगा, तो ईडी यहाँ पे इन्वेस्टिगेट करेगी कि कौन से अकाउंट पे बड़े ट्रांजैक्शन हुए हैं और फिर उसे भी यहाँ पे रडार पे लाएगी। तो ये इफेक्ट आपको देखने को मे भी मिल सकता है। तो अगर हम बात करें कि octafx trading करना सेफ है, मेरा मानना है कि आज के टाइम पे octafx में ट्रेडिंग करना सेफ नहीं है। रीजन अगर हम यहाँ पे देखें तो octafx एक octafx के रेगुलेशन अगर हम देखें तो एक ही रेगुलेशन के साथ यहाँ पे काम कर रही है, लेकिन अगर हम एक्सनेस, मल्टी बैंक एफएक्स को देखेंगे तो अलग-अलग रेगुलेशन के साथ यहाँ पे काम कर रही है। मतलब अलग-अलग रेगुलेशन का मतलब है अलग-अलग कंट्री के प्रति अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी रखना, या साथ में octafx के जिस तरह से अकाउंट यहाँ पर फ्रीज हो रहे हैं तो वह एक रिस्की बनती है। अगर आप आईएनआर डिपॉजिट विड्रॉल करते हो तो मे बी ये ट्रैकेबल यहाँ पे हो सकती है। तो पहला मेरा मानना है कि आईएनआर डिपॉजिट विड्रॉल सेफ नहीं है बेसिकली, इससे अच्छा कि क्रिप्टो यहाँ पे हो सकती है। दूसरा, आप अदर अल्टरनेटिव फॉरेक्स ब्रोकर को चूज कर सकते हो आज के टाइम पे अगर आप ट्रेड कर रहे हो, जैसा कि एक्सनेस, मल्टी बैंक एफएक्स, तो आप इन दोनों को यहाँ पे चूज कर सकते हो। तीसरा, अगर आप बड़े लेवल पे ट्रेड करते हो, 2-3 करोड़ रुपए से फॉरेक्स में ट्रेडिंग कर रहे हो, करना चाहते हो, तो फिर आप अपने कंट्री को, आप किसी दूसरे कंट्री में शिफ्ट होकर वहाँ पे अकाउंट बनाकर वहाँ के थ्रू आप वहाँ पर ट्रेड कर सकते हो। इसकी एक प्रोसेस है, मैं किसी और वीडियो में आपको बताऊंगा, तो वो चीज़ें आप यहाँ पे कर सकते हो। बट मेरा मानना है कि octafx में आईएनआर डिपॉजिट विड्रॉल एक रिस्की यहाँ पे हो सकते हैं, क्रिप्टो विल बी बेटर. साथ में I don't think कि octafx के साथ अभी आपको ट्रेडिंग करनी चाहिए। अल्टरनेटिव फॉरेक्स ब्रोकर को आप यूज कर सकते हो, चाहे वो मल्टी बैंक एफएक्स हो, एक्सनेस हो, इन सबको आप ट्राई कर सकते हो। I hope दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।